मेरे फ्यूचर मेकर के सभी साथियों को मेरा प्यार वर नमस्कार साथियों मेरा नाम आसीस कुमा रजक है जैसा कि आप सब को पता है कि 8 अक्टूबर 2019 को सहडोल केस के प्रत्रण में मुझे जेल भेजा गया था और अभी 8 जनवरी 2020 को मेरे को हाई कोट से मेरा पुरा केस समाप्त हुआ साथियों मैं और मेरा पुरा परिवार और मेरी पुरी टीम फ्यूचर मेकर कंपनी के मैनेजमेंट का दिल से धन्यवाद करना चाहती है कि इस विकट पश्तिती पे वो सामने आकर हमारे केस को खत्म कराया साथियों मैं बस आपसे इतना निवेधन करना चाहता हूं कि जहां जहां भी फ्यूचर मेकर के केस चल रहे हैं जो मेरे नाराज भाई हैं उन सभी से हाँ जोड़कर निवेधन हैं कि वो अपना-पना केस वापस ले क्योंकि जब तक रादे स्याम जी बाहर नहीं आएंगे तब तक कम्पनी वापस चालू नहीं हो सकती क्योंकि रादे स्याम जी कम्पनी चलाना चाहते हैं और साथियों मैं अज़स सिवास्तो जी का विधन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने कम्पनी का केस वापस लिया और पूरी कोल टीम का विधन्यवाद करना चाहता हूं हमारे परिवार में जो भी समस्या आई अब वह बहुत जल्द समाप्त होगी ऐसा मैसूस हो रहा है क्योंकि सेडोल केस का खत्म होना ही आगाज है अगर आप सब हमारा सहयोग करें कंपरी की मेनेजमेंट का सहयोग करें तो बहुत जल्द रादे से हम जी बाहर आ सकते हैं और पुरा प्रयास किया भी जा रहा है साथियो पुनह मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं और मेरी टीम आग्रह करना चाहती है कि जो भी हमारी नराज भाई है क्रपया अपना जल्द से जल्द केस वापस ले और कंपनी को वापस चालू होने में मदद करें तभी हम सब का पै झाल झाल झाल